हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग करेंगे Projectile Motion का तीसरा case, oblique projection from a height. तीसरा केस कौन सा? तो मैंने बताया था कि पहला केस था ग्राउंड टू ग्राउंड प्रोजेक्शन, दूसरा केस था horizontal projection from a height, तीसरा केस है oblique projection from a height. चौथा Projectile Motion का बुक में एक और केस दिया रहता है इंक्लाइन प्लेन पे, इंक्लाइन प्लेन में प्रोजेक्शन। चार केसेस में Projectile Motion के सारे क्वेश्चंस निपट जाते हैं। Oblique projection from a height का मतलब ये है कि ग्राउंड से आप किसी हाइट पे जाके, किसी बिल्डिंग के, किसी minaret के आप टॉप पे जाके एक बॉल को आप थ्रो कर रहे हो Oblique डायरेक्शन में। जब आप बॉल को Oblique डायरेक्शन में थ्रो करोगे तो उसकी जो वेलोसिटी होगी उसमें एक एक्स कंपोनेंट आएगा और एक वाई कंपोनेंट आएगा। मान लो आपने you speed से फेंका है, थीटा का एंगल बनाते हो हॉरिजॉन्टल से, तो एक you cos theta, एक you sine theta, velocity के दो कंपोनेंट आ गए। अब जैसे ही आप बॉल को फेंक दोगे उस पर जी का एक्सेलरेशन लगने लगेगा डाउनवर्ड डायरेक्शन में। तो अब वेलोसिटी और एक्सेलरेशन मैंने क्या बताया और बार बार रिपीट करता हूँ, वेलोसिटी और एक्सेलरेशन अगर एक ही लाइन में हो तो ऑब्जेक्ट का पाथ स्ट्रेट लाइन होता है। वेलोसिटी और एक्सेलरेशन अगर हमेशा 90 डिग्री पे हो तो ऑब्जेक्ट का, पार्टिकल का पाथ सर्कुलर मोशन होता है, वो भी यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। और अगर एक्सेलरेशन कांस्टेंट हो और वेलोसिटी से Oblique एंगल पे हो तो पार्टिकल का पाथ पैराबोलिक होता है। और वो पैराबोलिक ही क्यों होता है वो प्रूफ जो है अगले वीडियो में आपको मैं दूंगा, उसका बताऊंगा कैसे डिराइव करते हैं कि Projectile Motion का पाथ पैराबोलिक होता है। इस वीडियो में हम लोग तो एनालाइज करने जा रहे हैं। अब देखिए Projectile Motion में एनालाइज करने में यही सारी चीज़ें होती हैं कि आपको उसके kinematic variable, acceleration, velocity, displacement किसी भी मोमेंट पे लिखने आने चाहिए, टाइम ऑफ फ्लाइट बताना आना चाहिए, रेंज बतानी आनी चाहिए। टाइम ऑफ फ्लाइट और रेंज एक ऐसी चीज़ है जो बार बार आपको, और तीसरा maximum height, ground to ground में भी बताया था, हॉरिजॉन्टल पोजीशन में भी बताया था, मैक्सिमम वाले इस पे Oblique पोजीशन वाले भी बताते हैं। देखिए जैसे ही आपने फेंका, वेलोसिटी और एक्सेलरेशन Oblique है, वेलोसिटी का एक एक्स कंपोनेंट, एक वाई कंपोनेंट। Projectile Motion चाहे ग्राउंड टू ग्राउंड हो, चाहे हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन फ्रॉम में हाइट हो, चाहे Oblique प्रोजेक्शन फ्रॉम में हाइट हो, करना आपको मोशन को कंपोनेंट से ब्रेक करके ही है। अब जो म्यूचुअली परपेंडिकुलर डायरेक्शन होती है वो एक दूसरे से इंडिपेंडेंट होती है। एक्स का वाई से, वाई का एक्स से कोई मतलब नहीं होता, नथिंग, कोई भी नहीं, एक दूसरे से म्यूचुअली इंडिपेंडेंट होती हैं, सिवाय टाइम एक ऐसी चीज होती है जो दोनों में कॉमन होती है, क्योंकि टाइम साइमल्टेनियसली एक्स में हो वाई में चेंज हो रहा होता है। तो आपको करना क्या है, आपको देखो पहले तो समझने की कोशिश करो, एक्स में कोई एक्सेलरेशन है क्या? एयर फ्रिक्शन अगर इग्नोर कर दो तो एक्स में कोई फोर्स है क्या?
बोलो, नहीं है ना। एक्स में अगर कोई एक्सेलरेशन या फोर्स नहीं है, लेकिन एक्स में वेलोसिटी तो है, कितनी है? You cos theta. अब जब एक्स में वेलोसिटी है यानी कि पार्टिकल चल रहा है और कोई रोकने वाला या कोई बढ़ाने वाला ना हो तो जैसे चल रहा है वैसे चलता रहेगा। तो एक्स का मोशन यूनिफॉर्म है you cos theta से, एक्स का मोशन हर समय you cos theta से होता रहेगा। वाई में you sine theta की आपने इनिशियल वेलोसिटी जरूर दी थी अपवर्ड डायरेक्शन में, बट एक्सेलरेशन तो डाउनवर्ड था, और वेलोसिटी एक्सेलरेशन जब एक ही लाइन में और अपोजिट डायरेक्शन में हो तो रिटार्डेशन होता है, तो पार्टिकल ऊपर तो जाएगा रिटार्डेड मैनर में, ऊपर जाके स्पीड घटते घटते जीरो होगी जैसे वन डी में होता है, और फिर नीचे जब लौटेगा तो एक्सेलरेशन की वजह से वेलोसिटी एक्सेलरेशन एक ही डायरेक्शन होने से स्पीड फिर से बढ़ने लगेगी और ग्राउंड पे वो बढ़ी हुई स्पीड से लौट आएगा। तो एक वाई वाला मोशन है जो एक्सेलरेटेड है, वो भी यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, एक एक्स वाला मोशन है जो कि यूनिफॉर्म मोशन है जिसमें कोई एक्सेलरेशन नहीं है। दोनों को अलग अलग एनालाइज करो, दोनों को जोड़ दो, दोनों को जोड़ दो तो ये आपका मोशन डील हो जाएगा। हर Projectile Motion ऐसे डील होता है। तो देखिए आप <clears throat> इसमें ग्राउंड टू ग्राउंड वाले फॉर्मूले मत लगाना। अगर आपने ग्राउंड वाला फॉर्मूला लगा दिया ग्राउंड टू ग्राउंड प्रोजेक्शन का, मैक्सिमम हाइट होती थी U square sine square theta upon two G, यहाँ लगा दिया तो गलत आएगा आंसर, आना भी चाहिए। ग्राउंड टू ग्राउंड का मतलब होता है कि आप जहां से स्टार्ट किए हो वहीं पे आके एंड कर दो, इसको बोलते हैं ग्राउंड टू ग्राउंड। इतना पार्ट जरूर ग्राउंड टू ग्राउंड हो सकता है, बट एक ग्राउंड पे पहुंचा थोड़ी ना है। Time taken by this projectile to reach the ground, तो ग्राउंड तो ये होगा जब ये यहाँ आके पहुंचेगा, और इतना पाथ, इतना पाथ और इसने और चला, समझ में आ रहा है? तो ये U square sine square theta by two G तो ये डिस्टेंस है, और ऑलरेडी ये बिल्डिंग की हाइट एच है या minaret या जो भी जहां से टावर से फेंका वो एच है, तो इसकी कोई मैक्सिमम हाइट पूछे तो जरूर आप बता सकते हो H plus U square sine square theta upon two G. लेकिन हमें तो टाइम ऑफ फ्लाइट बताना है, और two U sine theta upon G तो नहीं होगा, two U sine theta upon G से ज्यादा होगा। तो एक तो तरीका ये कि two U sine theta upon G में यहाँ से यहाँ तक का टाइम आप जोड़ दो, लेकिन वो ऐसे थोड़ी ना S is equal to half G T square से निकल आएगा भाई, यहाँ पे ऑब्जेक्ट रेस्ट से थोड़ी ना स्टार्ट कर रहा है, ये ऑब्जेक्ट रेस्ट से थोड़ी ना स्टार्ट कर रहा है। तो आप क्या करो, पूरे मोशन को एक साथ डील करो। टाइम हमेशा वाई से निकालते हैं। तो ये देखिए मैंने जब क्लास में बताया था तब भी मैंने बच्चों को अच्छे से समझाया था और आप लोगों को भी बता रहा हूँ, टाइम ऑफ फ्लाइट निकालने की वाई को पकड़ो। किसको पकड़ो? वाई को। फिर से बोल रहा हूँ, टाइम ऑफ फ्लाइट किससे निकालते हैं? बोलो, एक्स से कि वाई से? वाई से। रेंज किससे निकालते हैं, एक्स से कि वाई से? तीसरा ऑप्शन दोनों में से किसी से नहीं। चौथा ऑप्शन तो दोनों का यूज करके। रेंज किससे निकालते हैं भैया? दोनों का यूज करके, क्योंकि रेंज के लिए तो आपको एक्स के मोशन में टाइम भी चाहिए होता है स्पीड के साथ, और टाइम वाई से निकालना होता है, तो दोनों से करते हैं। तो देखिए वाई से आपने क्या किया, S is equal to U T plus half A T square लगाया, लगाया। एस में आपने डिस्प्लेसमेंट लिखा माइनस एच, भाई ये डिस्टेंस तो होती नहीं है भाई, ये यहाँ से चल के यहाँ आए, बट वाई डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट तो ये ना इनिशियल टू फाइनल ग्राउंड में डाउनवर्ड माइनस है, डाउनवर्ड नेगेटिव मान लिया, अपवर्ड पॉजिटिव तो माइनस एच।
Initial velocity u sine theta plus की, हाफ जी टी स्क्वायर में जी माइनस का। अब ये देखिए टी में क्वाड्रेटिक है, टी में क्या है, क्वाड्रेटिक। क्वाड्रेटिक कैसे सॉल्व करते हैं, अपने पुराने इंडिया के महान गणितज्ञ श्रीधराचार्य जी से। श्रीधराचार्य इक्वेशन लगाओ, टी की वैल्यू निकालो, दो वैल्यूज आएंगी, माइनस वाली मत लेना, टाइम निगेटिव नहीं होता। अब आ जाओ रेंज पे, रेंज किससे करोगे, एक्स के मोशन से, अभी बताया था दोनों से। एक्स में you cos theta और जो टाइम निकाला होगा वो वाई वाला, ये मल्टीप्लाई कर दो, distance is equal to speed into time आ जाएगा। क्वेश्चन करो, ये 80 मीटर की आप अपनी जब कॉपी लेके बैठना तो जरूर कर, मैं करना प्रॉपरली सॉल्व, मेरे आंसर से मत करना। 80 मीटर की हाइट की बिल्डिंग है, 20 मीटर पर सेकंड से 30 डिग्री पे छोड़ दिया, बताओ टाइम ऑफ फ्लाइट और रेंज, तो 20 के कंपोनेंट करो पहले तो 20 cos 30, 20 into root three by two, ten root three, twenty sine thirty यानी कि 10। अब S is equal to U T plus half A T square लगाओ, लगाया, minus eighty ten T minus half ten T square, T में क्वाड्रेटिक बनी, ये देखिए T square minus two T minus sixteen is equal to zero, T की वैल्यू मैंने सॉल्व करी। अब यहाँ पे देखिए माइनस बी प्लस माइनस आता तो माइनस वाला छोड़ दिया मैंने, सिर्फ पॉजिटिव वाला लिया है और उससे कुछ 5.01 का आंसर आ रहा है, तो 5 सेकंड मैंने ले लिया है अप्रॉक्सीमेटली। रेंज कितनी, तो एक्स में velocity ten root three into five point जो भी आया था, फाइव पॉइंट जो भी आया था, फाइव मल्टीप्लाई कर दिया तो रेंज आ गई। तो ये देखिए Oblique projection from height हम लोग करना सीख गए हर तरीके से। वेलोसिटीज मैंने नहीं निकाली, बट वेलोसिटी एक्स में हमेशा you cos theta है, वाई में you plus A T करके निकाल लेना, समझ में आया। एक्स में डिस्प्लेसमेंट हमेशा u cos theta into T है, वाई में U T plus half A T square कर लेना, तो पूरा मोशन एक्स और वाई में ब्रेक करके हो जाएगा। इससे अच्छा तरीका कुछ भी नहीं हो सकता। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, कमेंट करना कुछ जो भी दिक्कत हो, और जो भी चीज़ समझना चाहते हो, कोई क्वेश्चन ना समझ में आए तो कमेंट बॉक्स में करके बता देना। आप चाहो तो puchoto ऐप डाउनलोड करके वहाँ पे आप कर सकते हो, उस डाउट का जल्दी से जल्दी आपको रिजॉल्व किया जाएगा, सोल्यूशन दिया जाएगा। Thank you.